नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल Alok's vlog पर। दोस्तों, dahlia विंटर का सबसे खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है। इसके अंदर जो फ्लावर्स की साइज आती है, शायद ही विंटर के अंदर कोई दूसरा ऐसा फ्लावरिंग प्लांट होगा जिसके इत, अंदर इतने बड़े बड़े साइज़ के फ्लावर्स आते हों और कई कई दिनों तक ये flower plant के अंदर बने भी रहते हैं। मेरे पास भी dahlia के जो हैं वो छः से सात गमले हैं। इनमें से छः तो मैंने इस बार नर्सरी से ख़रीद कर ऐड किया है और अगर मैं चाहता, पिछले साल के मेरे पास इतने सारे प्लांट थे, बहुत सारी कलर वैरायटीज़ भी थी मेरे पास, उनको मैंने ग्राउंड पर लगा रखा था। और ग्राउंड पर हुआ क्या कि लास्ट टाइम पर जब उनके अंदर स्प्राउटिंग शुरू हुआ अक्टूबर के आसपास, तो ऐसे ग्राउंड पर कुछ काम करवाने के चक्कर में जो है मेरे वो प्लांट ख़राब हो गए। एक बच गया था वाइट कलर, तो उससे मैंने ये कटिंग से तैयार कर लिया है। अभी इसके अंदर तो बड नहीं आई है, लेकिन जितने मेरे पुराने मतलब नर्सरी से लाए गए पौधे हैं सभी के अंदर जो है बडिंग स्टार्ट हो गई है। ये तो थोड़े छोटे छोटे बड्स हैं इनके अंदर, बाकी ये कुछ प्लांट ऐसे हैं जिनके अंदर काफ़ी बड़ी बड़ी जो है बड्स आ गई हैं और ये तो अब जो है हमें लगता है फ्लावरिंग पर भी आने वाली है। तो ये मेरे जो प्लांट हैं बहुत ही हेल्दी कंडीशन में हैं और इन्हीं से कटिंग ले लेके मैंने देखिए यहाँ पर जो है तीन से चार प्लांट जो हैं इसके अंदर बना लिए हैं। चार कटिंग इसके अंदर मैंने लगाई है। तो ये चार प्लांट मेरे पास ये तैयार हो गए हैं, इनको भी रिपोर्ट कर लेना है जिससे जनवरी में इनसे फ्लावरिंग मिल सके। और उसके बाद जो है इन्हीं में से एक दो कटिंग लेकर और कुछ पुराने पौधों की कटिंग लेकर मैंने तीन चार कटिंग यहाँ पर लगा ली है और इनको भी रिपोर्ट करने का टाइम अब हो गया है। एक ही साथ सारी कटिंग्स मैंने लगाई थी और आप लोगों के साथ मैंने वीडियो भी शेयर की थी। dahlia जो है कटिंग से बहुत ईजिली प्रोपोगेट हो जाता है। इसको बल्ब से भी ग्रो किया जा सकता है और सीड से भी ग्रो किए जा सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो सीड्स से ग्रो किए गए dahlia होते हैं, हम लोग जो सीड्स खरीदते हैं उनमें मैक्सिमम मिनिएचर dahlia निकल जाते हैं, जिनके अंदर छोटे-छोटे सिंगल पेटल के फ्लावर से आते हैं या तो फिर जो है मल्टीपल पेटल होते हैं, लेकिन उनके फ्लावर्स की साइज़ बहुत छोटी हो जाती है। आज की इस वीडियो के अंदर हम इन प्लांट इस प्लांट के अंदर कैसे हम बड़े साइज़ के फ्लावर्स ले सकते हैं, ज़्यादा दिनों तक फ्लावर्स ले सकते हैं और कैसे जो है हम अपने इस इस प्लांट्स को ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग दे सकते हैं, इन सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। सबसे पहला तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, dahlia का प्लांट जब भी आप नर्सरी से लेके आइए तो इसके लिए one part garden soil, one part compost और वन पार्ट जो है आप अपने जो है सैंड मिलाकर इनके लिए मिट्टी तैयार कीजिए। ऐसे में जो मिट्टी तैयार होगी वो वेल ड्रेन भी होगी, साथ ही साथ जो है मॉइस्चर को भी होल्ड करेगी और कंपोस्ट की जो मात्रा होगी उसके अंदर जो है इसको ग्रोथ करने के लिए जो है अच्छे न्यूट्रिएंट्स मिलते रहेंगे। लेकिन मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, dahlia का जो पौधा होता है ये बहुत ही भुक्खड़ पौधा होता है।
इस पौधे के लिए फास्फोरस और अदर न्यूट्रिएंट्स की इतनी ज़्यादा ज़रूरत होती है कि अगर समय समय पर हम इनके उन न्यूट्रिएंट्स की पूर्ति नहीं करते हैं तो हमारा ये प्लांट ना ही हेल्दी ग्रो कर पाता है, ना ही जो है इनके अंदर अच्छी क्वांटिटी में फ्लावरिंग हो पाती है। तो इसके लिए जो है हमें अपने इस प्लांट को हर पंद्रह दिन के अंतराल पर फीडिंग देना भी ज़रूरी होता है। इनकी ये जो फीडिंग होती है इसके अंदर हमको सिर्फ जो है कंपोस्ट या फिर लिक्विड फर्टिलाइज़र नहीं देना है, बल्कि फास्फोरस रिच फर्टिलाइज़र जैसे कि आपका बोन मील होता है। dahlia के लिए मैं सबसे ज़्यादा असरकारक अगर कोई फर्टिलाइज़र मानता हूँ तो वो है आपका बोन मील। बोन मील देकर एक बार आप देखिए इसके ऊपर इतना ज़्यादा चमत्कारिक प्रभाव देखने को मिलेगा। ये अगर पौधा जो है थोड़ी बहुत पत्तियाँ इसकी पीली वगैरह होंगी तो ग्रीनरी बहुत अच्छे से आ जाती है और ब्लैकिश ग्रीन सा एक कलर होता है वो निकल कर आता है। और साथ ही साथ इनके अंदर कलियाँ भी खूब सारी बनती हैं और प्लांट बहुत हेल्दी हो जाता है। तो बोन मील हमको पंद्रह दिन के अंतराल पर एक एक चम्मच, ज़्यादा नहीं सिर्फ एक एक चम्मच अपने सारे पॉट के अंदर जो है डालकर मिट्टी की गुड़ाई करके अच्छे से मिला देना है। अच्छा, वो उन पंद्रह दिन के अंतराल में हमको चार दाने डीएपी के, डीएपी का जो दाना होता है देखिए यहाँ पर मैंने डाल रखा है इस तरीके से, थोड़े बहुत मैंने दाने हर पॉट के अंदर ऐसे डालकर छोड़े हुए हैं और इनको मैंने मिट्टी में नहीं मिलाया है। जब मैं इनको पानी दूंगा, इधर दो तीन दिन से बारिश हुई थी तो मैंने मिट्टी की गुड़ाई नहीं की है, तो ये गल गल कर जो है पौधे को मिलते रहेंगे। ये मेरा जो पौधा कटिंग से मैंने तैयार किया था, इसकी कुछ पत्तियां नीचे की येलोइश सी आ रही थी, लेकिन अब देखिए जो है जब से मैंने इस तरीके से इनको बोन मील दिया, मतलब एक एक चम्मच, अभी तो पंद्रह दिन नहीं हुए वरना मैं फिर से दे देता, तो एक चम्मच मैंने बोन मील दिया और उसके बाद इस तरीके से डीएपी मैं डाल के रखता हूँ और पानी के साथ ये रिस रिस का अंदर पहुँचता रहता है। आप चाहें तो मिट्टी में भी इनको डालकर मिला सकते हैं। इस तरीके से फीडिंग देने पर हमारा जो dahlia का पौधा होगा उसके अंदर अच्छी ग्रोथ होगी। अगर अभी आपका पौधा जो है कलियां नहीं बना रहा है तो समय से इसके अंदर कलियां भी आएंगी और फ्लावरिंग भी होगी और फ्लावर का साइज़ जो है एज एक्सपेक्टेड जो है जितना बड़ा आना चाहिए वैसा ही आएगा। तो ये तो रही बात खाद की। और इसके अलावा जो है ये लिक्विड फर्टिलाइज़र है सागरिका का, इसको एक लीटर पानी के अंदर एक ढक्कन डालकर मैं घोल लेता हूँ। यही इसका जो ढक्कन है इसी से मैं डालता हूँ। एक ढक्कन डालकर घोल लेता हूँ और उसके बाद इनके पत्तों पर भी स्प्रे कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको पत्तों पर नीले कलर का जो ये स्पॉट दिख रहा होगा, ये मैंने इनके ऊपर जो है फंजीसाइड का स्प्रे किया है। फंजीसाइड का स्प्रे भी आप लोगों को करते रहना है, वरना होता क्या है कि dahlia के पत्तों पर जो है ब्लैक कलर के स्पॉट जैसे गुलाब के पौधों की पत्तियों पर बनते हैं वैसे ही बनते हैं पत्ते, उसके बाद ब्लैक हो जा मतलब गलने लगते हैं और गल कर फिर ख़राब हो जाते हैं।
तो फंगस ना पनपे इसकी वजह से समय समय पर हमको इनके ऊपर फंजीसाइड का स्प्रे जो है वो करते रहना है। पंद्रह दिन के अंतराल पर आप फंजीसाइड का स्प्रे कर सकते हैं। बात हो रही थी सागरिका का, तो मैं पंद्रह दिन के अंतराल पर जब मैं इसको फर्टिलाइज़र दे देता हूँ मिट्टी के अंदर, उसके बाद जो है मैं इसको भी स्प्रे करके अपने पौधों को ज़रूर देता हूँ। अब अगली जो मेन ट्रिक है dahlia के पौधों के अंदर फ्लावर्स की साइज़ को बड़ा करना या फिर पौधों की अच्छी ग्रोथ लेना। हमारा पौधा जब नीचे से ही इतना ज़्यादा घना हो जाता है और खूब बड़ी बड़ी सी पत्तियाँ इस तरीके से आ जाती हैं तो ऊपर तक न्यूट्रिएंट्स को पहुँचने ही नहीं देती, यही सारा फीडिंग जो है वो लेते रहनी है, लेते रहती हैं। तो हमको क्या करना है, इसको आप थ्री जी कटिंग के भी नाम से जानते होंगे। आप जो है बैगन में और जो है टमाटर वगैरह में आप इन इस तकनीकी को आप लोगों ने सुना होगा, अधिकतर किसान लोग अपनाते हैं। तो इस तरीके से जो है जब हम ये बड़े-बड़े पत्ते जो अनायास की फीडिंग ले रहे होते हैं इनको इस तरीके से तोड़कर निकालते जाते हैं तो वो फीडिंग जो इनको मिल रही थी वो ऊपर तक पहुंचती है और प्लांट ज़्यादा हेल्दी ग्रो करता है। और साथ ही साथ उसके अंदर अगर फ्लावर्स वगैरह आने होते हैं तो भी इंस्टेंटली आते हैं, मतलब जल्दी आते हैं और उनकी साइज़ भी बड़ी होती है। बात वाटरिंग की करी जाए तो मिट्टी को चेक करके ही पानी देता है देना है एज यूजुअल, जैसे मैंने बताया। फुल सन लविंग प्लांट है, मतलब इसको अच्छी धूप की ज़रूरत होती है। मिनिमम जो है छः से सात घंटे की धूप और मैक्सिमम पूरे दिन की धूप आप अपने इस पौधे को दे सकते हैं। सबसे मुख्य काम जो है वो फर्टिलाइज़र जो मैंने बताया वो कर लेना है आपको, और मिट्टी की गुड़ाई भी इनकी समय-समय से करना है। लेकिन अभी चूँकि मेरे इन पौधों की जो मिट्टी है वो थोड़ी अभी गीली सी मुझको लग रही है, सौगी सी, क्योंकि बरसात इधर दो एक दिन लगातार हुई है। कल मैंने इनके अंदर से जो पत्ते सत्ते ख़राब वगैरह थे वो सब निकाल दिए और जो है बीट्स वगैरह जो निकल रहे थे थोड़े बहुत निकाल दिए। तो अभी जब थोड़ी मिट्टी सेमी ड्राई कंडीशन में आएगी तो मैं इनकी गुड़ाई भी कर लूँगा। बस इतनी चीज़ों का हमको ध्यान देना है। हमारा भी dahlia का पौधा जो है खूब हेल्दी ग्रो करेगा और खूब सारे इनके अंदर फ्लावर्स भी आएंगे। और आप चाहें तो कटिंग से भी इनसे ढेर सारे प्लांट बना सकते हैं। और अगर इस सीज़न के प्लांट को आप अच्छे से सेव करके गमले के अंदर रख लीजिए। अब इस बार मैं रखने वाला हूँ, जितने पॉट हैं इनको एक साइड में शिफ्ट कर लूँगा और इनको शेप करके रखूँगा, जिससे नेक्स्ट सीज़न मुझे नए प्लांट ना लाने पड़े। कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.